अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ Dietitian Farida और आज मैं आपको बताने वाली हूँ weight loss की बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक, जिसका इस्तेमाल करने से आपका weight loss होगा बहुत ही अच्छे से और एक महीने में आप फाइव के जी weight loss कर लेंगे। हाँ फ्रेंड्स, एक महीने में फाइव के जी। अगर आपने इंस्ट्रक्शन को प्रॉपर फॉलो किया तो इंशाअल्लाह आपका वेट बहुत ही अच्छे से लॉस होगा और आपकी बॉडी में विटामिन मिनरल्स की कमी भी नहीं होगी। फ्रेंड्स, आज तक अपने हमने हमेशा सुना है कि लेमन लेमन के बहुत सारे बेनिफिट्स सुने हैं और लेम हमने ये भी देखा है कि लेमन से बहुत ही अच्छा weight loss होता है और उसके दूसरे बहुत सारे बेनिफिट्स हैं कि स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, हेयर के लिए अच्छा होता है और ये डाइजेशन को अच्छा करता है और नींबू के ऐसे बहुत ही सारा बेनिफिट्स हमने सुने हैं। सो बट फ्रेंड्स, क्या आपने सुना है कि उसके छिलके जो होते हैं, नींबू की जो स्किन होती है जो वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और वो weight loss में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। सो आज हम हमारी वीडियो में जो है वो नींबू के छिलकों के बारे में बात करेंगे और इससे weight loss किस तरह होगा ये हम देखेंगे। सो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारे आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, आज हम सबसे पहले देखेंगे नींबू के छिलकों के क्या बेनिफिट्स हैं, उसके क्या फ़ायदे हैं। तो इसमें क्या होता है कि नींबू के जो छिलके हैं उसमें बहुत सारे विटामिन्स एंड मिनरल्स पाए जाते हैं। आपको पता है विटामिन सी तो बहुत ज़्यादा मिकदार में पाया जाता है, इसके अलावा दूसरे विटामिन्स और मिनरल्स और फाइबर भी इसमें बहुत ज़्यादा होते हैं जो कि हमारी सेहत के लिए फ्रेंड्स बहुत अच्छे होते हैं। और इसमें कैल्शियम भी बहुत ज़्यादा पाया जाता है और आपको पता ही है कि कैल्शियम जो है वो बोन हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। तो क्या होता है उससे जो हड्डियों से संबंधित जो रोग रहते हैं, जो बीमारियाँ होती है, ये उनसे भी जो है वो हमें रिलीव करता है। जैसे कि पॉलीआर्थराइटिस है, ऑस्टियोपोरोसिस है, इस तरह की जो डिजीज़ है उनको रोकने में भी ये हमारी मदद करता है और ये weight loss के लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। सो फ्रेंड्स, हम देख लेते हैं इसको बनाना किस तरीके से है। हमें क्या करना है, पाँच, चार से पाँच लेमन जो है उनको क्या करना है, उनको जब स्क्वीज़ हम कर लेते हैं, उनका रस जब निकाल लेते हैं, जब वो खाली छिलके बचते हैं तो उनको अच्छे से वॉश करना है ताकि ताकि कोई कीटाणु उसमें ना रह जाए, कोई जरासीम ना रहे, ठीक है। उसे वॉश करने के बाद उसे जो है वो एक लीटर पानी में हमको बॉईल करना है। हाँ फ्रेंड्स, एक लीटर पानी में उसे अच्छे से बॉईल करना है। जब वो मैंने एक लीटर पानी जब पौना लीटर हो जाएगा तो उस पानी में हमें क्या करना है, थोड़ा सा काला सॉल्ट यानी कि ब्लैक नमक, ठीक है, ब्लैक सॉल्ट जो है वो हमें इस्तेमाल करना है और उसमें ऐड करके उसे हमें रख देना है। और ये पानी को हमें क्या करना है, हमारे ब्रेकफास्ट के बाद, लंच के बाद और डिनर के बाद एक एक ग्लास लेना है। और जब आप पियोगे इस पानी को तब थोड़ा सा वार्म उसको गर्म कर लेना है। इस ट्रिक को आप फॉलो कीजिए, आपका hundred percent five K G weight loss होगा। प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा और इस तरह के और वीडियोस और आप किस तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं, हेल्थ रिलेटेड आपको और क्या प्रॉब्लम है उनके लिए आप हमें मैसेज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो दिल से पसंद आए तो इसे लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें।